नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल सक्सेस Competitive Quiz पे। हम लोग काफ़ी दिनों से इस प्लेटफॉर्म पर वीडियो नहीं डाले थे, इसका कारण था बहुत सारा प्रॉब्लम, दिक्कत का सामना हम लोग किए हैं। डिमोनेटाइज प्रॉब्लम, स्ट्राइक प्रॉब्लम, काफ़ी लोग मेहनत करने के बाद और वीडियो नहीं डालने के लिए कुछ ऐसा सिस्टम था जिससे हम लोग वीडियो नहीं डाल पा रहे थे। और काफ़ी लोग बच्चों का कमेंट आ रहा था कि सर Simultala पर वीडियो बनाइए। तो आज से हम लोग का जितना भी टाइम बचा है उस टाइम को हम लोग यूज करेंगे और कम टाइम में हम लोग कुछ कुछ सेट PRACTICE करेंगे, जिसमें से आज हम Simultala का PRACTICE SET जो कि हम मैथ के मैथ रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम रहेगा, चालीस मैथ पूछे जाते हैं, जिसमें से अगर हम चालीसों चालीस मैथ ही कराएँगे तो काफ़ी लंबा वीडियो बन जाएगा, जिससे बच्चों लोगों को इंटरेस्ट नहीं रहेगा। तो हम लोग छोटा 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 वीडियो बनाकर कम ही टाइम में हम लोग इस पर मैथ को सॉल्व करेंगे। तो चलिए आइए दोस्तों, हम लोग Simultala का मैथ जो PRACTICE SET के रूप में है और प्रीवियस ईयर तो आप लोग वीडियो देख ही रहे होंगे, सोचे कुछ नया करते हैं। तो चलिए हम लोग सॉल्व करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। तो आइए चलिए फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन में बताया जा रहा है, पूछा जा रहा है कि आयतन की गणना होती है। पूछ रहा है क्वेश्चन, जो आयतन होती है उसको उसकी गणना कैसी होती है, त्रिविमीय, एक विमीय या द्विविमीय। तो इसकी गणना कैसी की जाती है, त्रिविमीय में, क्योंकि आयतन क्यू के फॉर्म में होता है। ऐसे भी याद कर सकते हैं कि आयतन किस रूप में होता है, क्यू के फॉर्म में, इसलिए हम इसको त्रिविमीय पढ़ते हैं। आप लोग कमेंट में बताइएगा कि प्रत्येक आयत क्या होता है, प्रत्येक वर्ग क्या होता है, इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकता है। तो पहला क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, त्रिविमीय। पहला क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, त्रिविमीय। हम लोग चलते हैं next number question, दो नंबर क्वेश्चन। देखिए दो नंबर क्वेश्चन में पहले आप लोग इसको समझिए, उसके बाद बनाने की कोशिश कीजिएगा। क्यों समझने के लिए बोले, क्योंकि देखिए नो हेक्टेयर की बात, नो हेक्टोलीटर की बात कर रहा है। क्या बात कर रहा है, नो हेक्टोलीटर। और यहाँ पर किस रूप में हेक्टोलीटर है, यहाँ पर लीटर है। तो हम क्या करेंगे, हेक्टोलीटर को या तो लीटर में बदलेंगे या तो लीटर को हेक्टोलीटर में बदलेंगे। तो आइए हम लोग नीचे में सॉल्यूशन करते हैं पेज पे। चलिए दो नंबर क्वेश्चन, दो नंबर क्वेश्चन का सॉल्यूशन। देखिए अगर हम इसको हेक्टोलीटर में बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, लीटर में बदलेंगे तो नौ गुने सौ प्लस सात, तो टोटल कितना हो जाएगा, नौ सौ सात। ये हमारा क्या हो गया, इतना लीटर, जो कि हम लोग नीचे देखे थे कि कितना लीटर हो गया। अब हम लोग को वो पूछ रहा है कि अगर वन बटे फोर लीटर वाली कितनी बोतलों इस दूध में भरी जा सकती है। देखिए कितना लीटर की बात कर रहा है, वन बटे वन बटे फोर लीटर मतलब एक हज़ार, एक लीटर में कितना हज़ार लीटर? एक हज़ार लीटर, उसका एक बटे चौथा भाग तो कितना हो जाएगा? गुना कीजिएगा, भागा दीजिएगा तो क्या हो जाएगा? अढ़ाई सौ, पच्चीस चौका सौ, ऐसे भी कर सकते हैं तो कितना हो जाएगा? अढ़ाई सौ। तो जब अढ़ाई सौ हो जाएगा तो किस, क्या पूछ रहा है? दूध की, दूध भरा जा सकता है कितना? तो कितना गुने कितना हो जाएगा टोटल? टोटल नौ सौ, सॉरी, टोटल कितना हो जाएगा? नौ सौ सात गुने अढ़ाई सौ। अगर कुछ बोलने लिखने में गलती हो जाएगा बच्चों तो आप लोग खुद इसको सुधार सकते हैं, कोई बड़ा बात नहीं है। चलिए तो इसको गुना करके बना लीजिएगा। दो नंबर क्वेश्चन, हम लोग इसका पीडीएफ और आंसर टेलीग्राम चैनल पर भेज देंगे, तो टेंशन नहीं लेना है कि हाँ इसको आंसर नहीं मराएं, आप लोग खुद भी प्रैक्टिस कीजिएगा तो अच्छा रहेगा। दो नंबर का आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तीन नंबर, तो दो नंबर क्वेश्चन समझ गए होंगे क्या कह रहा था, नौ हेक्टोलीटर और सात लीटर दूध खरीदें जिसमें से एक बटे चार लीटर वाली कितने बोतलें भरी जा सकती है। तो बोतलें भरी जा सकती, गुना कर देंगे टोटल। चलिए हम लोग आते हैं तीन नंबर क्वेश्चन पे। तीन नंबर क्वेश्चन, तीन नंबर क्वेश्चन पहले पढ़िए, उसके बाद पेन कलम उठाइए, ना कि ऐसे बस वीडियो देख रहे हैं टाइम पास कर रहे हैं तो उससे कोई फ़ायदा नहीं है। आप लोग पहले बनाइए इसको और कमेंट में आंसर बताइए। चलिए तीन नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन है एक अस्सी मीटर लंबी रेलगाड़ी को 220 मीटर लंबी एक पुल को 45 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से पार करने में कितना समय लगेगा। तो देखिए इसमें क्या होता है, अगर इसमें देखिए थोड़ा सा नीचे आके बात करते हैं क्योंकि वहाँ पर स्पेस नहीं है। चलिए थर्ड नंबर क्वेश्चन में देखिए, अगर इसकी हम कॉन्सेप्ट की बात करें तो कॉन्सेप्ट क्या कहता है, अगर कोई रेलगाड़ी प्लेटफॉर्म को पार करेगा तो क्या करेगा, दोनों की लंबाई जुटता है। अगर यही ट्रेन टीआर से ट्रेन हो गया, अगर कोई पुल को पार करता है तो उसका भी लंबाई जुटता है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं कोई ट्रेन अगर पोल को पार करता है तो क्या उसका लंबाई जुटेगा? नहीं जुटेगा, क्योंकि पोल खड़ा होता है और ट्रेन लंबा होता है तो पार कर जाएगा, लंबाई नहीं जुटता है। तो आप लोग समझ गए होंगे कि अगर ट्रेन, अगर ट्रेन प्लेटफॉर्म को पार करेगा, पी से प्लेटफॉर्म टी से ट्रेन, तो दोनों की लंबाई क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। तो इससे आप लोग बना सकते हैं कॉन्सेप्ट के साथ। तो क्या कह रहा है, 80 मीटर लंबी रेलगाड़ी, कितना मीटर लंबी रेलगाड़ी है, यहीं पर थोड़ा लिख देते हैं 80 मीटर। और क्या कहता है, 220 मीटर लंबे पुल, तो क्या हो जाएगा, लंबाई के साथ साथ ट्रेन की लंबाई के साथ साथ पुल की लंबाई भी जुड़ जाएगी, क्योंकि किसको पार कर रहा है यहाँ पे, लंबी पुल को। तो 80 प्लस 220 कितना हो जाएगा लंबाई टोटल दोस्तों, 300। अब इसमें क्या पूछ रहा है, पूछ रहा है कि कितना समय लगेगा। तो आइए हम लोग नीचे पेज पे फॉर्मूला की बात करते हैं, जो कि एग्जाम में काफ़ी लोग बच्चों कंफ्यूज रहते हैं। इसमें कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज मीटर प्रति सेकेंड और किलोमीटर घंटा में अगर चेंज करने के लिए एग्जाम में आता है तो अगर हम किलोमीटर प्रति घंटा में चेंज करते हैं तो कितना से गुना करते हैं, अठारह बटे पाँच we we I we we आई है। अगर मीटर प्रति सेकंड में चेंज करते हैं तो पाँच बटे अठारह से गुना करते हैं। ये तो हो गया छोटा सा कॉन्सेप्ट। लेकिन अगर हम इसमें फॉर्मूला की बात करेंगे तो समय बराबर क्या होता है, टाइम बराबर दूरी बटे समय बराबर दूरी बटे चाल। अगर हम दूरी बराबर बोलेंगे तो क्या हो जाएगा, ये दोनों क्या हो जाएगा, गुना। तो दूरी बराबर चाल गुने समय। अगर हम इसी में बात करेंगे चाल बराबर, तो चाल बराबर क्या होता है मित्रों, दूरी बटे समय। तो हम लोग आशा करते हैं कि आप लोग का एग्जाम नज़दीक है तो आप लोग ये सब फार्मूला याद करके रखेंगे, माइंड में एकदम कॉन्सेप्ट में दिमाग में एकदम घुसा हुआ रहना चाहिए ताकि एग्जाम पॉइंट में दिक्कत नहीं हो। तो चलिए क्वेश्चन पे हम लोग वापस आते हैं। क्वेश्चन था 80 मीटर, तो क्या होता है, पूछ रहा है क्या हमको, मैं समय पूछ रहा था, समय बराबर क्या हो जाएगा, दूरी बटे चाल, डिस्टेंस बटे स्पीड। तो देखिए दूरी हम लोग को कितना जुट कर आया था, 300 और 45 किलोमीटर प्रति घंटा। देखिए अभी हम बात कर रहे थे कि अगर किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में अगर बदलना है तो कितना से गुना करेंगे, नीचे आ जाते हैं पाँच बटे अठारह से। तो क्वेश्चन था तीन सौ बटे पैंतालीस गुने पाँच, ऊपर में क्या हो जाएगा अठारह। इसको आप काट के बना सकते हैं और आंसर इसका हम लोग टेलीग्राम चैनल पे भेज देंगे, आप लोग वहाँ से मिला लीजिएगा, आप लोग बना सकते हैं। ये तो कॉन्सेप्ट समझ ही गए होंगे तो बन ही जाएगा। चलिए चलिए फोर नंबर क्वेश्चन पे, फोर नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। एक घनाभ का पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होगा जिसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई तीन मीटर, दो मीटर और एक मीटर। देखिए अगर, अगर घनाभ की बात करता है पृष्ठ क्षेत्रफल, यहीं पे लिख देते हैं पृष्ठ क्षेत्रफल की अगर हम बात करते हैं तो पहले फार्मूला आते हैं, सॉरी फार्मूला भी जानना जरूरी है, रिवी कर देते हैं। देखिए अगर घनाभ की पहले घन पर आते हैं तो घन का आयतन क्या होता है, भुजा क्यू, घन, घन का आयतन भुजा क्यू, घन का पृष्ठ क्षेत्रफल छः गुने भुजा स्क्वायर। चलिए आगे अगर हम घनाभ पे आते हैं, घनाभ पे आते हैं क्या होता है घन घन का, घनाभ का आयतन लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई। अगर घन के संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल टोटल सरफेस एरिया की बात करेंगे, संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल तो two into L B plus B H plus H L, मतलब क्या हुआ, एल मतलब लंबाई, बी मतलब चौड़ाई और एच मतलब ऊंचाई। तो देखिए दो फार्मूला याद इसलिए किए कि आप, आप लोग रिवीजन कर लीजिए, कमेंट में जरूर बताइएगा और कुछ कुछ फार्मूला घन घनाभ के बारे में। तो यहाँ पर क्या था, घनाभ का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल, तो क्या आप लोग बना सकते हैं घन का घनाभ का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, टू इंटू लंबाई गुने चौड़ाई, चौड़ाई गुने ऊंचाई और ऊंचाई गुने लंबाई। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बनाइए, बताइएगा, बना लीजिएगा। इसमें बता ही देते हैं क्या हो जाएगा, थ्री गुने टू सिक्स, टू गुने वन टू, थ्री गुने वन थ्री। तो आप लोग कर लीजिएगा टू इंटू छः प्लस दो आठ, आठ प्लस तीन ग्यारह, तो ग्यारह दूनी बाईस, बाईस कहाँ पर है, तीन नंबर आंसर। चलिए हम लोग चार नंबर क्वेश्चन, चार नंबर क्वेश्चन हो गया, पाँच नंबर क्वेश्चन, यह तो एकदम सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों। अगर लीटर को मिलीलीटर में चेंज करना रहेगा तो क्या करेंगे, एक हज़ार से गुना कर देंगे तो कितना आंसर हो जाएगा, आप लोग जरूर बताइएगा फाइव नंबर क्वेश्चन का आंसर, क्योंकि यहाँ पर हम लोग टेस्ट के टेस्ट भी दे रहे हैं एक तरह से, सोच लीजिए एग्जाम में ही बैठे हुए हैं और इसमें डायरेक्ट अगर बता देंगे तो आपको लगेगा चलिए हम तो जानते ही हैं, मगर एग्जाम में गलती कीजिएगा। तो पाँच नंबर क्वेश्चन भी आप लोग बताइएगा दोस्तों, पाँच नंबर क्वेश्चन। चलिए सिक्स नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। अब देखिए वर्ग के बारे में बात कर रहा है, तो चलिए वर्ग की फार्मूला हम लोग पहले री कर लेते हैं, याद कर लेते हैं किस तरह से होता है। तो चलिए वर्ग, वर्ग मतलब स्क्वायर, तो वर्ग, वर्ग के अगर हम फार्मूला की बात करेंगे तो वर्ग की क्षेत्रफल भुजा स्क्वायर, वर्ग का परिमाप फोर गुने भुजा, वर्ग का विकर्ण रूट टू गुने भुजा। तो इसमें कह रहा है कि अगर हम वर्ग की भुजा को एक्स गुना से बढ़ा दिया जाए तो क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पर स्क्वायर है क्षेत्रफल, तो क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, दुगना हो जाएगा। चलिए आप लोग पहले क्वेश्चन पढ़ लीजिए। देखिए क्वेश्चन क्या कर रहा है, एक वर्ग की भुजा दुगना कर दिया जाए तो क्षेत्रफल कितना गुना हो जाएगा, बताइए आप लोग। मान लीजिए यहाँ पर एग्जाम्पल लेते हैं, अगर वर्ग की भुजा दो है, ठीक, इसकी भुजा को दुगना कर रहे हैं मतलब चार कर रहे हैं, तो क्षेत्रफल पर कितना का अंतर पड़ेगा, वर्ग का क्षेत्रफल भुजा स्क्वायर, तो टू गुने टू चार, चार गुने चार सोलह, कितना गुणा का कितना बढ़ रहा है, चार गुना, सिंपल। चलिए सेवन नंबर क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। कोई वस्तु जितना स्थान घेरती है, तो सिंपल सी क्वेश्चन है कि कोई वस्तु जितना स्थान घेरता है उसको क्या कहते हैं हम लोग, बताइए, आयतन, यही तो कहते हैं। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन, आठ नंबर क्वेश्चन पर, आठ नंबर क्वेश्चन देखिए, आठ नंबर क्वेश्चन भी एक फार्मूला के तौर पर है एलसीएम एचसीएफ का। चलिए नीचे लिखते हैं आठ नंबर क्वेश्चन को। आठ नंबर क्वेश्चन क्या होता है, एलसीएम गुने एचसीएफ बराबर पहली संख्या, फर्स्ट संख्या गुने सेकेंड संख्या माने दूसरी संख्या। तो देखिए एलसीएम एचसीएफ का गुणनफल कितना है, एलसीएम एचसीएफ का गुणनखंड यहीं पे लिख देते हैं ग्यारह पाँच छः दो पाँच, ये हो गया एलसीएम एलसीएफ बराबर फार्मूला क्या होता है, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या। तो ये तो पूछ रहा है, तो इसमें क्या करेंगे, इतना में से 125 से डिवाइड करेंगे तो एक्स का मान जो आएगा वही आंसर होगा। तो आप लोग बनाइएगा, बताइएगा। ऐसे भी अगर आंसर मिलाने के लिए हम लोग टेलीग्राम में भेज देंगे, आप लोग वहाँ से मिला लीजिएगा। चलिए nine number question, nine number question देखिए आइए। नाइन नंबर क्वेश्चन में क्या होता है, पहले का कर पीछे भाग तब गुना तब जोड़ घटाओ। ये तो आपको री करने के लिए बोले, छोटी ब्रैकेट बड़ी मंझली ब्रैकेट बड़ी ब्रैकेट, इस तरह से आप लोग री कर लीजिएगा। चलिए तो इसको सोल्व करते हैं। पहले जो कोष्टक में उसको सोल्व किया जाता है, तो हम लोग सोल्व करेंगे। थ्री बटे सेवन कोष्टक में है, इसको पहले सोल्व करेंगे। देखिए यहाँ पर एलसीएम लेंगे, क्या हो जाएगा एलसीएम दोस्तों, नाइन, तो तीन तिया नौ, पाँच तिया पंद्रह, माइनस नाइन नाइन सेवन, तो यहाँ पर सेवन हो जाएगा। तो इसको सोल्व कीजिएगा प्लस सेवन बाई थ्री। तो आप इसको सोल्व कर सकते हैं, हमें आशा है क्योंकि आप लोग का एग्जाम है हाल ही में, जल्दी एग्जाम है, तो आप लोग ये सब सोल्व कीजिएगा। चलिए नाइन नंबर के बाद ten number question, ten number question काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। देखिए टेन नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, तीन मजदूरों की मजदूरी पाँच सौ दस रुपया प्रतिदिन है। मतलब तीन गो जो मजदूर है वो प्रतिदिन पाँच सौ दस रुपया कमाता है, मतलब ये तीन मजदूरों की मजदूरी। तो बोल रहा है पंद्रह मजदूरों की बीस दिनों की मजदूरी क्या हो जाएगा। देखिए इसमें क्या होता है, डायरेक्ट अगर हमके पास टाइम नहीं है तो हम फार्मूला लगा के भी बना सकते हैं। तो देखिए थ्री गुने पाँच सौ दस गुने, पूछ रहा है कितना दिन, कितना मजदूरी कितना होगा, ठीक। तो मजदूरी के लिए क्या हो जाएगा, बराबर, सॉरी यहाँ पर डिलीट होगा, इरेज। चलिए या तो फिर एक एक नियम से ही बना सकते हैं। लिखेंगे यहाँ पे तीन मजदूर पाँच सौ दस रुपया एक दिन में कमाते हैं, तो एक मजदूर कितने दिन में कमाएंगे, फिर पंद्रह मजदूर बीस दिन में कितने दिनों में कमाएंगे।
तो ऐसे करके आप लोग इसको क्वेश्चन को बना सकते हैं। कोई कड़ा क्वेश्चन है नहीं, आप लोग इसको बनाइएगा, नहीं बनेगा कमेंट कीजिएगा। आप लोग इसलिए हम कमेंट करने बोलते हैं, इससे मेरे को कोई फ़ायदा नहीं है, आप हमको पता चलेगा कि कौन कौन बच्चे लोग से नहीं कोई कैसी कोई भी चीज़ कैसे कहाँ पे दिक्कत हो रही है। अगर ये सब क्वेश्चन नहीं बनेगा तो आप कमेंट कीजिएगा, हम फिर से टेलीग्राम चैनल पे अच्छे से समझा के रिकॉर्डिंग फॉर्म में भेज देंगे, तो आप लोग समझ लीजिएगा। हम इसलिए छोड़ते हैं क्योंकि आप लोग को दिमाग पे प्रेशर आए कि चलो मैथ हमको सर बोले हैं बनाने के लिए। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। वृत्त का उदाहरण है, देखिए वृत्त का उदाहरण है। देखिए फुटबॉल क्या होता है, वृत्ताकार टोटल नहीं होता है। रोटी एक तरह से वृत्त का ही उदाहरण है। सूर्य क्या है, वृत्त का उदाहरण नहीं है, तो इसमें क्या हो जाएगा, रोटी। चलिए 500 का उत्तरावर्ती संख्या, काफ़ी इजी क्वेश्चन। उत्तरावर्ती संख्या में क्या होता है, 500 प्लस एक हो जाएगा अगली संख्या 501। शून्य, शून्य क्या है आप लोग बताइए, शून्य शून्य क्या है, सम और पूर्णांक संख्या, आंसर नंबर चार। क्योंकि देखिए सम संख्या दो चार छः जीरो आठ, इस तरह से विषम संख्या एक तीन पाँच सात। अगर हम अभाज्य संख्या की बात करेंगे, सबसे छोटी अभाज्य संख्या, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है, आप लोग कमेंट में बताइएगा सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है। चलिए हम लोग यहाँ पर नहीं बताएंगे। तो शून्य क्या है, सम और पूर्णांक संख्या। आगे फोर्टी नंबर क्वेश्चन, चौदह नंबर क्वेश्चन, चौदह नंबर क्वेश्चन बोल रहा है किसी राशि का दो बटे पचमा भाग कितना प्रतिशत होगा। किसी राशि का दो बटे पचमा भाग कितना प्रतिशत होगा, तो डायरेक्ट ही मार सकते हैं वन बटे फाइव मतलब क्या होता है बीस परसेंट, तो टू बटे फाइव में आप बता दीजिएगा ट्वेंटी बटे फाइव इंटू टू, फाइव बटे टू कितना परसेंट हो जाएगा, चालीस परसेंट। आपको इसको इस क्वेश्चन के बारे में बताना है क्या यह क्वेश्चन का आंसर सही है या गलत, इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि आप लोग भी इसको बनाइएगा तब पता चलेगा, या तो हम हो सके हम जान के ही गलती बता रहे हैं। क्यों? क्योंकि आपको लगे, आप इसको देखिएगा वीडियो तो आपको पता चलेगा नहीं हम सही हैं, जिससे आपको नॉलेज में इम्प्रूव होगा। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन एवरेज का क्वेश्चन है, इसको भी बनाना है। देखिए एवरेज बराबर क्या होता है, औसत बराबर टोटल नंबर बटे टोटल संख्या। तो एवरेज, एवरेज में क्या होगा, देखिए A A plus B plus C plus D कितने लोग हैं, चार लोग हैं। कितने लोग हैं, चार लोग। और कितना इसका एवरेज है, चौदह पॉइंट टू। इसको गुना कीजिएगा। आगे हम सिर्फ गाइड कर देते हैं, आप लोग बनाइएगा ज़रूर, नहीं बनेगा तो हम फिर नेक्स्ट वीडियो में समझा देंगे। चलिए आगे है बी सी डी और ई, इसमें भी कितना व्यक्ति है, चार व्यक्ति, चार का औसत कितना है, पंद्रह पॉइंट पाँच। आगे ई की उम्र बीस वर्ष है, ई की उम्र कितना है, बीस वर्ष, तो पूछ रहा है कितना, ए की उम्र। देखिए इसमें कौन कौन कटेगा, अगर गुना घटाएंगे वो एक, ए के बाद कौन कौन कटेगा? एक देखिए ए प्लस लिख देते हैं, B plus C plus D, आगे है B plus C plus D plus E. अगर ये दोनों में हम काटना चाहते हैं तो क्या कटेगा? बी बी कटेगा, सी सी कटेगा, डी डी कटेगा। तो क्या, क्या निकलेगा? ए माइनस ई बराबर जो भी गुना करके आएगा उस घटाएंगे, क्योंकि दोनों में क्या कर रहे हैं, घटा रहे हैं। और जब ई की मान बीस आ जाएगा, यहाँ पर टोटल दिया हुआ रहेगा तो ये बराबर निकल जाएगा। नहीं बनेगा तो टेंशन नहीं लेना दोस्तों, हम लोग कमेंट में बताइएगा और हम इसको टेलीग्राम चैनल पर अच्छा से रिकॉर्डिंग फॉर्म में भेज देंगे। हम इसलिए बनाना भी आपको ज़रूरी है क्योंकि हम बताना देने से कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला है। आप लोग को ही एग्जाम देना है, आप लोग को मेहनत करना है। चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन, सोलह नंबर क्वेश्चन पहले आप लोग इसको रीड कीजिए। 120 कुर्सियाँ प्रति कुर्सी की दर से 20 कुर्सी, तो देखिए एक कुर्सी के दाम एक सौ बीस रुपया, 20 कुर्सी के दाम कितना हो जाएगा? एक सौ बीस गुने बीस। आगे एक सौ तीस रुपया प्रति कुर्सी और कितना कुर्सी? 15 कुर्सी, तथा डेढ़ सौ कुर्सी पच्चीस रुपया दर से खरीदा। देखिए औसत तो कह रहा है क्या, कुर्सी की औसत मूल्य क्या हो जाएगा। देखिए तो 20 कुर्सी का दाम गुना करेंगे, 15 कुर्सी का दाम गुना करेंगे और 25 कुर्सी का दाम गुना करेंगे, और जब सबके गुना करके आएगा तो एवरेज होता है टोटल नंबर बटे टोटल संख्या। टोटल गुना करके कितना आएगा वो ऊपर लिखेंगे यहाँ पे, और संख्या कितना हो जाएगा बीस प्लस पंद्रह प्लस पच्चीस, तो यहाँ पर लिखेंगे और उसको भागा देंगे तो एक कुर्सी औसत कुर्सी का दाम निकल जाएगा। चलिए सेवनटीन नंबर, सत्रह नंबर क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसको बारह, सोलह, सोलह और अठारह से भाग देने पर प्रत्येक दशा में पाँच से फल बचता है। तो देखिए तो ऐसे में आप लोग क्या सीखे थे, ऐसा क्वेश्चन में क्या करते हैं, बारह सोलह, यहाँ पर बारह सोलह अठारह का हम लोग एलसीएम निकालते हैं। एलसीएम निकालना जानते ही होंगे, दो से छः दूना बारह, आठ दूना सोलह, नौ दूना अठारह, दो से तीन दूना छः, चार दूना आठ, तीन। अब तीन से लगेगा एक चार एक, तो कितना हो जाएगा दो दूना चार, चार तिया बारह, बारह चौका अड़तालीस। सॉरी कहाँ पे कहाँ पे गलती हुआ है। चलिए एलसीएम हम लोग साफ पेज पे नीचे निकालते हैं, कितना है बारह सोलह अड़तालीस। चलिए यहाँ पे लिखते हैं बारह सोलह अड़तालीस, दो बार के कटेगा, छः दूना बारह, आठ दूना सोलह, चौबीस दूना अड़तालीस। यहीं पे हम लोग गलती किए थे, दो बार के तीन दूना छः, चार दूना आठ, बारह दूनी चौबीस, फिर कटेगा दो बार के तीन दो छः, फिर दो बार के तीन एक तीन, तीन तिया नौ, दो दूनी अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, छत्तीस दूना बहत्तर, बहत्तर दूना एक सौ चौवालीस। तो कितना एलसीएम आया? वन फोर्टी फोर। अब कह रहा है कि कौन सी संख्या वो छोटी छोटी संख्या होगा, तो कितना हो जाएगा? प्रत्येक दशा में पाँच से स्वल्प बटे, तो एक सौ चौवालीस में क्या करेंगे? पाँच जोड़ देंगे, तो उस संख्या कौन सी हो जाएगा? एक सौ उनचास। समझ गए होंगे। और इसमें क्वेश्चन पूछ सकता है बड़ी से बड़ी संख्या भी, आप लोग इसका भी रिवीजन करिएगा। आने वाले वीडियो में हम लोग इसके बारे में चर्चा करेंगे। और आप लोग बताइएगा कि आपको आपके मैथ में कौन सा चैप्टर कौन सा वीक है, उस पर भी हम लोग वीडियो थ्योरी सहित लाएंगे। चलिए आप, क्योंकि आप प्रॉब्लम यूट्यूब का सोल्व भी हो गया है तो हम लोग वीडियो ही बनाएंगे। जब टाइम मिलेगा आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा किस चीज़ में किस पोर्शन में प्रॉब्लम है, Simultala रिलेटेड या नवोदय विद्यालय या तो कोई भी चीज़ रिलेटेड, एनी सब्जेक्ट, इंग्लिश भी, हिंदी भी, जीके भी, जिस चीज़ में प्रॉब्लम रहेगा आप लोग बताइएगा। चलिए एट्टीन नंबर क्वेश्चन पे हम लोग आज उन्नीस क्वेश्चन करेंगे। चलिए उन्नीस अठारह नंबर क्वेश्चन, किसी किसी संख्या के चार गुना में उनहत्तर जोड़ा जाए। देखिए पढ़िए और लिखिए, किसी संख्या में चार गुना मतलब एक संख्या मान लिए चार गुना में उनहत्तर जोड़ा जाए, मतलब उनहत्तर जोड़ें तो वह संख्या के सात गुना के बराबर है। मतलब बराबर कौन संख्या, वो एक संख्या के सात गुना के बराबर है। चलिए तो इसको आप सोल्व भी कर सकते हैं। फोर एक्स तो क्या हो जाएगा, सेवन एक्स इधर जाएगा तो थ्री एक्स, थ्री एक्स बराबर उनहत्तर, एक्स बराबर तेरह, तो संख्या क्या हो जाएगा तेरह। सॉरी कहाँ पर गलती हुआ है। किसी संख्या का चार गुना में उनहत्तर जोड़ा जाए, किसी संख्या के चार गुना में उनहत्तर जोड़ा जाए तो वह संख्या सात गुना के बराबर है। सॉरी यहाँ पर थी ने तेईस तिया उनहत्तर होता ना, हम तेरह तिया, कभी कभी मिस्टेक हो जाता है, तेईस तिया उनहत्तर तो क्या हो जाएगा तेईस आंसर। इससे आपको घबराना नहीं है, इससे आप ही लोग का फायदा है, गलती ढूंढिएगा तो आप ही लोग का फायदा होगा। अब देखिए यहाँ पर हम छोटी छोटी संख्या पूछ रहा है क्या, चार अंकों की सबसे छोटी विषम संख्या, तो चार अंकों की कितना छोटी संख्या कितना होता है, एक पर तीन शून्य, तो यह क्या हो गया, ये सम संख्या ना हो गया जी। अगर विषम संख्या की बात करें तो कहाँ से स्टार्ट होता है, एक तीन पाँच सात, तो सबसे छोटी की बात कर रहा है इसमें कितना जुटेगा, प्लस वन, तो क्या हो जाएगा एक हज़ार, क्या हो जाएगा एक हज़ार एक, सॉरी यहाँ पर एक, एक हज़ार एक हो जाएगा। तो दोस्तों आप लोग का ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। जो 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 भी मैथ में प्रॉब्लम रहेगा और किसी भी रिलेटेड या तो Simultala या नवोदय या कहीं भी रिलेटेड अगर एग्जाम है, सैनिक हो गया, नेतरहाट हो गया, तो आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिएगा जिस टॉपिक में कमज़ोर है और एग्जाम भी काफ़ी नज़दीक है तो आप लोग बताइएगा। और वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा। नेक्स्ट सेशन ज़रूर ही जल्दी आएगा, जब टाइम मिलेगा तो ज़रूर बनाएंगे। आप लोग बताइएगा कैसा लगा। और सारा मैथ हम लोग और चैट भी ओपन रहेगा टेलीग्राम चैनल पर, जहाँ पर दिक्कत होगा आप लोग कमेंट कीजिएगा चैट में ही, तो ज़्यादा ज़्यादा अच्छा रहेगा आप लोग को सोल्व करने में प्रॉब्लम। हम भी यहाँ पर कनेक्ट रहते हैं तो बता ही देते हैं। तो चलिए, और इस तरह हमारे चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए, बने रहिए। धन्यवाद दोस्तों।